नमस्कार, मैं हूं T.RAVINDER RAO। आप देख रहा है SHG ONLINE YouTube channel. आप सबको स्वागत। आप में से कोई अभी तक हमारा चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो कृपया तुरंत आप सब्सक्राइब करिए और आपकी साथियों से शेयर करिए और लाइक भी करते रहिए। ठीक है, आज हम इस वीडियो क्लास में संकुल स्तरीय संगठन की नियम के बारे में हम बात करेंगे। आप जानते हैं सामुदायिक संस्था जो हमारा तीन स्तरीय सामुदायिक संस्था जो राष्ट्रीय ग्रामीण आजीविका मिशन में जो हम बनाते हैं, SHG, विलेज ऑर्गेनाइजेशन और संकुल स्तरीय संगठन यानी कि Cluster Level Federation, ये तीन संस्था में ज़रूर नियम का ज़रूरत पड़ता है। अगर नियम नहीं, कोई भी संस्था, ये तीन नहीं है, कोई भी संस्था अगर हम बाहर बाहर में देखें, नहीं तो एनआरएलएम के अंदर देखें, कोई एनजीओ भी बना सकते हैं। बहुत सारे संस्थाएं, सामुदायिक संस्थाएं, हर एक संस्था में कुछ न कुछ नियम का ज़रूरत पड़ता है। नियम के अलावा काम चलना मुश्किल होता है। जो संस्था की लक्ष्य को पाने के लिए संस्था ठीक तरीका से चलना चाहिए। अगर ठीक से चलना है तो उसके लिए कुछ नियम का ज़रूरत पड़ता है। आप जानते हैं हर एक, अगर एक विद्यालय है वहाँ पे भी नियम रहता है, एक हॉस्पिटल है वहाँ पे भी नियम रहता है, और आपको एक जो कोई भी विभाग ले लीजिए वहाँ पे कुछ नियम का ज़रूरत पड़ता है। वैसे हमारा सामुदायिक संस्थाओं में भी नियम का ज़रूरत है। नियम को हम प्रबंधन नियम और वित्तीय नियम, सामाजिक नियम और बैठक नियम, ऐसा चार तरह की नियम हम सामुदायिक संस्थाओं में राइट फ्रॉम the SHG से लेके हमारा Cluster Level Federation तक हम बताते हैं। आपको ऑलरेडी हमने वित्तीय नियम और सामाजिक नियम, बैठक नियम आदि नियम के बारे में ग्राम संगठन स्तर पर जो रहने वाले नियम को अलग-अलग वीडियो बना के हमने हमारा SHG ONLINE YouTube channel में आपकी सुविधा के लिए हम रखे हैं। आप देख सकते हैं जो ग्राम संगठन की नियम क्या होता है। वैसे आज हम इस क्लास में बात करेंगे संकुल स्तरीय संगठन में क्या-क्या नियम का जरूरत पड़ता है। मैं फिर से बताना चाहता हूँ, चार तरह की नियम का जरूरत यहाँ पे भी होता है। वो है प्रबंधन नियम यानी कि मैनेजमेंट Norms, और जो बैठक नियम इसको अंग्रेजी में मीटिंग Norms बोलते हैं, और थर्ड जो है वित्तीय नियम यानी कि फाइनेंशियल नियम बोला जाता है, इसको Norms बोला जाता है, और फाइनली जो है आ, सामाजिक नियम जिसको हमने आ, आ, सोशल Norms बोलते हैं। ठीक है, लेकिन यहाँ पे हम आपको अलग-अलग तरीका, अलग-अलग नियम बना के नहीं बता रहे, क्योंकि हमारा <coughs> अलग-अलग जो नियम का वीडियोस वीवो के ऊपर हम बनाए हैं वो आप देख सकते हैं। यहाँ पे मोटा-मोटा एक संकुल स्तरीय संगठन में क्या नियम रहना चाहिए, इसको आप अलग-अलग कर सकते हैं। कौन सा फाइनेंशियल में आएगा, कौन सा सामाजिक में आएगा, कौन सा प्रबंधन में आएगा, आप उसको कर सकते हैं। ठीक है, तो अब आगे हम आगे बढ़ेंगे।
कोई भी संकुल स्तरीय संगठन में मिनिमम, कम से कम, न्यूनतम ये जो हम अभी बता रहा ये नियम जरूर रहना चाहिए। जैसा जैसा जो संगठन का काम बढ़ता रहता है उसका हिसाब से नियम में कुछ नियम अगर ठीक ना लगे तो उसको दोबारा उसको बना सकते हैं, कुछ नियम को निकाल सकते हैं, कुछ कुछ नया नियम को कार्यकारिणी समिति चर्चा करके नया नियम को भी जोड़ सकते हैं। इसका अनुमोदन आम सभा में लेना जरूरी है। ये है नियम के बारे में। अब हम एक नज़र डालते हैं, यहाँ पे जो बताया गया नियम देखते हैं। मैं ये फिर से बता रहा हूँ, ये नियम यहाँ पे आपको मुख्यतः मुख्यतः जो ये अभी बताने वाले नियम आपका CLF में रहना जरूरी है। इसके अलावा भी रह सकते हैं, रहेंगे तो बहुत बढ़िया है, ठीक है। हाँ, क्लस्टर में रहने वाले योग्य ग्राम संगठन CLF में सदस्यता लेकर रहना चाहिए। मतलब जिस क्लस्टर में क्लस्टर संगठन बन गया उस क्लस्टर की एरिया में जितने भी ग्राम संगठन बन चुके हैं और बनने वाले हैं, सभी ग्राम संगठनों को चर्चा करके CLF की कार्यकारिणी समिति में चर्चा करके कुछ योग्यता को तैयार करते हैं। कोई भी ग्राम संगठन CLF में सदस्यता लेना है तो उसका एक योग्यता का जरूरत पड़ता है। वो योग्यता अगर ग्राम संगठन में है तो सभी योग्य ग्राम संगठनों को हमारा Cluster Level Federation में आ, में प्रवेश देना चाहिए। मतलब सभी ग्राम संगठन अगर वो योग्यता है तो उसको इसमें मेंबरशिप देना चाहिए, वो ये एक नियम है। सब EC, OB, GB यानी कि कार्यकारिणी समिति, पदाधिकारी और सामान्य सभा सदस्यों से चर्चा करके CLF का नाम का तय करना चाहिए। CLF बनने के बाद CLF को कोई ना कोई नाम रखना पड़ता है। ये नाम कौन तय करना है? कोई भी परियोजना की अधिकारी नाम तय नहीं करना चाहिए, क्योंकि ये जो संस्था है ये महिलाओं का या गरीब लोगों का है, वो वही लोग बनाते हैं, वही लोगों के लिए काम करता है, वही लोग उसको चलाते भी है। इसका मतलब by the poor, of the poor, by the poor, for the poor. तो इसीलिए सामुदायिक संस्था का नाम समुदाय का लोग ही करना चाहिए। तो जीबी में, ईसी में, ओबी का सब लोग मिलके CLF का एक नाम वो लोग तय करना चाहिए। आ, ये दूसरा नियम है। CLF का नाम पर खाता खोलना और खाता संचालन करने के जिम्मेदारी अध्यक्ष, सचिव, कोषाध्यक्ष को देना चाहिए। मतलब CLF तैयार होने के बाद, गठन होने के बाद वो CLF की नाम पे नज़दीकी बैंक में खाता खोलना चाहिए। वो खाता खोलने के लिए CLF का कार्यकारिणी समिति बैठक में एजेंडा बिंदु रख के चर्चा करके प्रस्ताव करना चाहिए। वो प्रस्ताव के हिसाब से CLF के नाम के ऊपर एक अकाउंट खोलना चाहिए, जिसका मैनेजमेंट प्रबंधन, खाता का प्रबंधन करने के लिए यहाँ पे दिया गया अध्यक्ष, सचिव, कोषाध्यक्ष, तीन लोगों को, तीन पदाधिकारियों को ये खाता संचालन करने का जो जिम्मेदारी देना चाहिए। ये है तीसरा नियम हम आपको बता रहा है। और चौथा नियम है CLF को कार्यालय होना और पता बोर्ड रहना चाहिए। CLF आप जानते हैं क्लस्टर में कभी-कभी 20, 25, 30 क्लस्टर की जो आ, एरिया के हिसाब से नंबर ऑफ ग्राम संगठन कभी-कभी 30-35 भी होगा, 40 तक भी कुछ-कुछ CLF में हमको देखने के लिए मिल गया। इसका मतलब ये बड़ा संस्था है। ये बड़ा संस्था मान के चलेंगे तो कम से कम हर एक वीओ में 10-15 अगर ग्राम संगठन, हर एक ग्राम संगठन में 10-15 SHG है तो 20-25 ग्राम संगठन में मिला के 500-600 SHG रहते हैं। उसमें से 5000-6000 परिवार के लोग भी जुड़ के रहते हैं। इतना सारे लोगों का प्रतिनिधित्व करने वाले ये संस्था को जरूर एक कार्यालय का जरूरत पड़ता है। इसीलिए क्लस्टर हेडक्वार्टर जो रहता है, क्लस्टर हेडक्वार्टर में कोई ना कोई सरकारी बिल्डिंग हो नहीं तो प्राइवेट बिल्डिंग हो, आ, कुछ ऑफिस का व्यवस्था करना जरूरी है। ऑफिस का सामने मतलब ऑफिस के ऊपर एक पता बोर्ड भी लगा के रखना ये जरूर है, क्योंकि बहुत सारे गांव से लोग, महिला लोग आते हैं तो उनको पता होना चाहिए हमारा ऑफिस कहाँ है, और ऑफिस का नाम बोर्ड भी रखना जरूरी है। ये है चौथा, थर्ड, चौथा नियम। पांचवा, इसी बैठक के लिए दिनांक समय तय करना और उसके अनुसार बैठक को चलाना है। ये आप जानते हैं कि सामुदायिक संस्थाओं में बैठक ही संस्था की दिल जैसा मानते हैं, SHG हो, ग्राम संगठन हो या हमारा Cluster Level Federation हो। अगर जब तक दिल दिल काम करता है तब तक इंसान जिंदा रहता है, अगर दिल काम करना बंद कर दिया इसका मतलब मर गया। ठीक है, संस्था भी वही है। सामुदायिक संस्थाओं में बहुत महत्वपूर्णता जिसको दिया जाता है वो है बैठक। इसीलिए ये बैठक, इसी वो बैठकों में कौन सा बैठक बहुत महत्वपूर्ण बैठक है? कार्यकारिणी समिति बैठक। इसलिए कार्यकारिणी समिति बैठक के लिए दिनांक मतलब कौन सा डेट में बैठक करना है और समय कब से कब तक होता है और जगह कहाँ पे होता है। CLF का बैठक है तो CLF का ऑफिस में ही होता है। तो समय तय करना और उसके अनुसार बैठक को संचालन करना। इसका मतलब 15 तारीख को नियम बनाया, लेकिन कभी 14 को होता है, कभी 16 का होता है, कभी 20 को होता है, कभी सत्रह को होता है, ऐसा नहीं होना चाहिए। जो नियम तय किया है, नियम बनाना है कार्यकारिणी समिति बैठक का, वो नियम को आ, सही तरीका से ढंग से पालन करना चाहिए। और नेक्स्ट जो है छठवां, अनुपस्थिति होने वाले सदस्यों का कारण पता करके चर्चा करना है और जरूरत पड़े तो दंड भी लगाना चाहिए। मतलब जब नियम बनाया वो नियमानुसार बैठक में जो हर ग्राम संगठन की पदाधिकारी यानी कि प्रतिनिधि, अध्यक्ष और सचिव जरूर वो संकुल स्तरीय संगठन की कार्यकारिणी बैठक में हाजिर होना चाहिए। अगर वो हाजिर होने हो, ना हो पाए तो उसके लिए अगर आ, कारण जो पता करना चाहिए, वो कारण सही है तो ठीक है, अगर वरना वो कारण अगर सही नहीं लगे कार्यकारिणी समिति को, उन सदस्यों के ऊपर दंड लगाना चाहिए, उसको वसूल भी करना चाहिए। ये है एक डिसिप्लिन लोगों में पैदा करने के लिए ये भी होना चाहिए। ये दंड कितना है वो भी आ, नियम में बनाना रखना चाहिए। अगर हाजिरी लेट हाजिरी है तो कितना दंड है, अगर बिल्कुल गैर हाजिर हो गया तो दंड कितना है, उसका हिसाब से दंड लगाना और वो दंड को वसूल भी करना चाहिए। और प्रशिक्षण लिए हुए लेखापाल को रखना, CLF के आय से हर महीने उसका मानदेय भी देते रहना। आप जानते हैं इस Cluster Level Federation में कम से कम सत्तर लाख से लेके एक करोड़ रुपए तक सीएफ का राशि रहता है और जो अलग-अलग तरीके की राशि शायद उसमें जाने का संभावना होता है। और आ, हमारा ग्राम संगठनों के द्वारा भी कुछ पैसा वहाँ पे जो शेयर कैपिटल अंश पूंजी की नाम से, बचत की नाम से और अलग-अलग नाम से पैसा जाता है। इंटरनल और एक्सटर्नल फंड्स बहुत होता है। ये सारे रकम को सही से संचालन करने के लिए एक लेखापाल का जरूरत पड़ता है संकुल स्तरीय संगठन में। वो लेखापाल का, आ, लेखापाल को नियुक्त करना और वो लेखापाल हर महीने को अपनी आय से मानदेय देना, क्योंकि ये परियोजना से इनको मानदेय नहीं देना चाहिए। ये लेखापाल स्वयं CLF के लिए काम करना चाहिए, CLF का निगरानी में काम करना चाहिए, CLF इसका काम को समीक्षा करना चाहिए और CLF भी इनका जितना मानदेय देना चाहते हैं उतना मानदेय समीक्षा के बाद हर महीना देना चाहिए। वो एक नियम है। बिना लेखापाल CLF चलना मुश्किल होता है, इसलिए तुरंत लेखापाल का नियुक्ति CLF करना चाहिए। ज़्यादा दिन तक परियोजना स्टाफ को ये काम नहीं देना चाहिए, ठीक है। हाँ, जो लेखापाल हर दिन कार्यालय में रहना जरूरी है। लेखापाल ऐसा नहीं है कि जब जब मीटिंग होता है तब आ जाएंगे, अगर जब जब काम होता है तब आ जाएंगे, ऐसा नहीं है। संकुल स्तरीय संगठन में हमने ऊपर बताया आपको एक नियम है, ऑफिस खुल के रहना चाहिए। अब वो ऑफिस में हर दिन सुबह से शाम तक जो भी ऑफिस टाइमिंग्स बताते हैं ईसी कार्यकारिणी समिति, वो निश्चित किया गया समय को, समय को ऑफिस आके शाम तक ऑफिस में लेखापाल जरूर रहना चाहिए। और CLF को हर साल चार्टर्ड अकाउंटेंट से ऑडिट करवाना चाहिए। जो हमारा साम, सामुदायिक संस्थाओं में तीसरा स्तरीय संस्था है संकुल स्तरीय संगठन। ये संकुल स्तरीय संगठन हर राज्य में जरूर सौ प्रतिशत CLF को पंजीकरण करना जरूरी है। आप कोई कुछ कुछ राज्यों में वीवो का रजिस्ट्रेशन हो रहे नहीं हो रहे, SHG का रजिस्ट्रेशन तो बहुत सारे जगह नहीं हो रहा है, होने का भी जरूरत नहीं है। लेकिन लेकिन आपका संकुल स्तरीय संगठन बहुत सारे राज्यों में पंजीकरण करवा रहा है सोसाइटी एक्ट के दौरान, नहीं तो आ, ये कोऑपरेटिव एक्ट के दौरान कोई भी कानून होने दीजिए, लेकिन वो रजिस्ट्रेशन यानी कि पंजीकरण होके रहता है। इसीलिए CLF का हर साल हर साल जो कानून के हिसाब से हर साल चार्टर्ड अकाउंटेंट के दौरान उसका ऑडिट करवाना जरूरी है। ठीक है। हाँ, जो वित्त वर्ष खत्म होते हुए अप्रैल एक तारीख से लेके इकतीस मार्च के बीच में जो बारह महीने पड़ता है, इसको वित्त वर्ष कहा जाता है। वित्त वर्ष जैसे खत्म होता है, जो चार्टर्ड अकाउंटेंट को बुला के उसका ऑडिट करवाना जरूरी है, ये एक नियम है। और जीबी बैठक का दिनांक को तय करना, बैठक आयोजन करने का जिम्मेदारी को ओबी को सौंप देना, हर इसी सदस्य जीबी बैठक का समाचार को अपने अपने ग्राम संगठन को देना। मतलब हर ये भी एक कानूनी की अनुपालन में आते हैं। तो जब इसका प्रशासन में बहुत महत्वपूर्ण बात है, जीबी का आम सभा का बैठक, आम सभा का बैठक सालाना दो बार करेंगे तो बहुत बढ़िया है, लेकिन कम से कम एक बार तो जरूर करना है, क्योंकि ये कानूनी का अनुपालन होता है। अगर स्टैट्यूटरी कंप्लेंट्स है, अगर हम सालाना एक बार भी नहीं करेंगे तो हमारा जो पंजीकरण रद्द हो जाएगा। कोऑपरेटिव अधिकारी या सब रजिस्ट्रार हमारा जो अनुमति दिया गया, जो पंजीकरण के द्वारा हमको पहचान मिला, वो रद्द कर जाता कर, करता है। इसीलिए तो हर साल जीबी बैठक करवाना और वो जीबी मीटिंग का समाचार सभी ग्राम संगठन और SHG मेंबर को देना भी जरूरी है। ठीक है, और वहाँ पे जो भी चर्चा होता है वो चर्चा सबके साथ शेयर करना चाहिए। और हर सदस्य हर साल ऑडिट करने के बाद इस समाचार पर चर्चा, उस समाचार पर चर्चा करना, कुछ समय रहे तो उस चर्चा करके निर्णय लेना चाहिए। यानी कि जीबी मीटिंग में बहुत सारे हम अलग से वीडियो बना के बता देंगे जीबी मीटिंग में क्या-क्या होता है। अगर आई तो आप रेफर कर सकते हैं हमारा ग्राम संगठन की आम सभा की बैठक के बारे में और आम सभा की भूमिका और जिम्मेदारी के बारे में, जहां आपको सा, सारे इन्फॉर्मेशन मिल जाएगा। और आपके लिए हम और एक वीडियो बना देंगे जीबी मीटिंग के बारे में। मतलब यहाँ पे ये बता रहे हैं हर साल जीबी मीटिंग करना ही करना चाहिए, एक सिस्टमेटिकली करना चाहिए, वो बैठक में सब लोगों को आमंत्रित करना चाहिए और जो चर्चा होता है वो चीज़ों को आ, सबके साथ शेयर करना चाहिए। चलो आगे बढ़ते हैं अभी आ, अगले नियम के बारे में। सीईसी सदस्यों को तीन तरह के जिम्मेदारी रहते हैं।
संकुल स्तरीय संगठन में कार्यकारिणी समिति को ऑलरेडी हमने आपको बताया है इसी सदस्यों का जिम्मेदारी के बारे में। आप अगर आप देखना है तो यहाँ पे जो दिख रहा है लिंक को क्लिक कर रही आप वो वीडियो आप देख सकते हैं, ठीक है। तो ये नियम ये बता रहे हैं कार्यकारिणी समिति सदस्यों को तीन तरह की जिम्मेदारी देना चाहिए। वो क्या है? परिपालन, परिपालन यानी कि प्रशासनिक या प्रबंधन भी बोल सकते हैं, प्रबंधन और आर्थिक वित्त और कानूनी मतलब स्टैट्यूटरी, स्टैट्यूटरी कानूनी जिम्मेदारी है। ये तीन तरह की जिम्मेदारी कार्यकारिणी समिति को देना है, ये एक नियम है। और ऑडिट रिपोर्ट जीबी बैठक में पढ़कर सुनाना है और अनुमोदन लेना है। इससे पहले भी मैंने आपको बताया था जीबी मीटिंग यानी कि आम सभा बैठक हर साल 31 मार्च के बाद करना जरूरी है। और आम सभा में जो चार्टर्ड अकाउंटेंट की द्वारा किया जाता है ऑडिट रिपोर्ट, वो ऑडिट रिपोर्ट को उसमें पेश करना चाहिए और उसके ऊपर चर्चा भी करवाना चाहिए। और चर्चा करने के बाद आम सभा का अनुमोदन करवाना है। अगर आम सभा का अनुमोदन नहीं करवाए तो वो कंप्लीट नहीं होगा, ठीक है। इसीलिए अनुमोदन करवाना एक नियम है। और CLF को पंजीयन करना करवाना जरूरी है। मतलब CLF बहुत बड़ा ऑर्गेनाइजेशन है, मैं अभी बताया आपको, कम से कम तीन हज़ार से लेकर पाँच छः हज़ार परिवारों को ये सेवा करते हैं, अलग-अलग तरीके की सपोर्ट करते रहते हैं, मार्गदर्शन करते रहते हैं और अलग-अलग तरीके की जो सरकारी गैर सरकारी संस्थाओं से भी मिलके काम करते हैं और बड़ी मात्रा में पैसे का भी लेन देन व्यवहार करते हैं। इसीलिए इसका पंजीकरण जरूरी है। इसलिए जो उचित कानून राज्य में रहता है, जिस राज्य में आ, आ, हम CLF को पंजीकरण करना चाहते हैं, उस राज्य में जो मौजूदा कानून क्या-क्या है, जी किस कानून के हिसाब से हम कर सकते हैं, वो देख के एक्ट को चुनाव करके वो एक्ट के हिसाब से पंजीकरण करना जरूरी है। ये भी एक नियम है। हाँ, और संकुल स्तरीय संगठन का डीसीबी, डीसीबी माने डिमांड कलेक्शन बैलेंस जरूर 95% रहना और बैंक डीसीबी 100% रहना, यानी कि जो CLF की द्वारा कर्जा दिया जाता है, ज़्यादातर कर्जा किस राशि से दिया जाता है आपको पता है, सामाजिक निवेश कोष राशि यानी कि कम्युनिटी इन्वेस्टमेंट फंड। ये कम्युनिटी इन्वेस्टमेंट फंड या सीआईएफ राशि ग्राम संगठन को देते हैं CLF, और ग्राम संगठन वीओ को, सॉरी ग्राम संगठन SHG को, SHG सदस्यों को देते हैं। और उसी तरह से सदस्य SHG को, SHG ग्राम संगठन को, ग्राम संगठन से हमारा Cluster Level Federation को वापस आना है। वो वापसी का प्रतिशत जो बात हो रहा है यहाँ पे, ग्राम संगठन से संकुल स्तरीय संगठन की ऋण वापसी प्रतिशत कम से कम निन्यानवे, नाइन, पंचानवे प्रतिशत, पंचानवे प्रतिशत वापसी रहना चाहिए। और क्लस्टर में, संकुल में SHG को जो बैंकों से मिलता है बैंक लिंकेज का वापसी 100% रहना है, ये भी एक नियम है, ठीक है। हाँ, और संकुल में रहने वाले अनाथ बच्चों को देखभाल करना या नहीं तो अनाथ बच्चों को आवासीय केंद्र में शामिल करना चाहिए। अलग-अलग कारण की वजह से, समस्याओं की वजह से जो संकुल में पड़े हुए अनाथ बच्चे हो, ऐसी अनाथ बच्चों को पहचान करके ग्राम संगठन के द्वारा, समूह को द्वारा उन बच्चों को अगर हो सकता है तो वल्नरेबिलिटी रिडक्शन फंड को इस्तेमाल करते हुए उनको एक आवास तैयार करके जिसमें उन लोगों को खाना, रहना वगैरह सेवा कर सकते हैं। अगर वो नहीं कर पाते हैं तो उन लोगों को सरकारी से, सरकारी विभागों से चलाने वाले जो आवासीय केंद्र में उन लोगों को दाखिला करना चाहिए। ये है एक सामाजिक नियम है। और गरीब परिवार की महिलाओं को हर समस्याओं को हल करना चाहिए। गरीब परिवारों की परिवारों में रहने वाले बहुत सारा महिलाओं को अलग-अलग तरीके की डोमेस्टिक वायलेंस यानी कि परिवार में बहुत सारे हिंसा होता है और अलग-अलग तरीके की उन लोगों के ऊपर डिस्क्रिमिनेशन होता है, उन चीज़ों को हर तरह की सपोर्ट यानी कि जस्टिस यानी कि उन लोगों को कोई भी पुलिस थाना जाने में या अदालत जाने में, वकालत करने में या लड़ने में, मतलब हर तरह के परिवार में या समाज में या कोई भी सरकारी विभागों में उनको जो हक अधिकार मिलना है उसमें कोई दिक्कत हो तो उन सारे चीज़ों में महिलाओं को सपोर्ट करना एक नियम है, एक नियम जैसा काम करना है। आप लोगों को लगेगा ये क्या नियम है, लेकिन ये नियम है क्योंकि ये गरीब अति गरीब महिलाओं के, आ, के लिए काम करने वाले संस्था है, इसीलिए नियम जैसा इसको सोचना चाहिए। हर गरीब को सहायता करना, हर महिला को सहायता करना एक नियम है। और हर सरकारी गैर सरकारी योजना गरीबों तक पहुंचाने की जिम्मेदारी लेना चाहिए। मैं आपको अभी बताया है कि जो राइट्स एंड एंटाइटलमेंट जिसे कहते हैं, जो हक और अधिकार के बारे में जो राज्य सरकार के द्वारा, भारत सरकार के द्वारा, अलग-अलग विभागों के द्वारा जो आ, संचालन हो रहा है, आ, बहुत सारे प्रोग्राम्स हैं, योजनाएं हैं, उसमें उसका लाभार्थी कौन होंगे? गरीब अति गरीब परिवार के लोग होंगे। लेकिन वो सारे गरीब अति गरीब परिवार हमारा समूह से जुड़े हैं, वो समूह की द्वारा वीवो वीवो की द्वारा संकल्प बन गए हैं। इसीलिए संकुल स्तरीय संगठन एक नियम जैसा रख के सभी राज्य सरकार, केंद्र, भारत सरकार का स्कीम्स में जो योग्य परिवार है उन सभी को हक अधिकार तक पहुंचाने का भी एक नियम रखना चाहिए।
CLF में सदस्यता लिए हुए हर सदस्य अपने बच्चों को स्कूल भिजवाना जैसा देखना चाहिए। ये बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है। हम पैसे दिए तो वो रहते नहीं रहते पता नहीं है, लेकिन हम हर परिवार को अपना बच्चों को विद्यालय में भेजना जैसा करना चाहिए। आज बच्चों को स्कूल में अगर भेजें, वो पढ़ेगा पढ़ेंगे तो उनका कौशल विकास होगा, अगर कौशल विकास होगा तो वो कहीं ना कहीं अच्छा आजीविका में चला जाएगा। हमारा जो CLF का लक्ष्य है, गरीबी उन्मूलन, गरीबी निकालने का वाले बात जो है उसको पाना है तो, उसको हासिल करना है तो सब बच्चे स्कूल में रहना जैसा देखना चाहिए। ये भी एक नियम जैसा काम करना चाहिए। इसके लिए सोशल एक्शन कमेटी को बनाना चाहिए और हर माह इसके बैठकों में चर्चा करना चाहिए। वो नियम जैसा काम करना जरूरी है। और जो फाइनल वन है, बाल विवाह को रोकना और सामाजिक समस्या पर जागरूकता करना। जब तक सामाजिक जागरूकता लोगों में नहीं है, जितना भी वित्त आप देते हैं, जितना भी फाइनेंशियल सपोर्ट आप करते हैं, तो उससे कोई फ़ायदा नहीं है। इसीलिए हर छोटे मोटे जो सामाजिक समस्या का जन्म कहाँ से हो रहा है, वो समस्या से लोग कैसे वंचित हो रहा है, वो समस्या से और लोग कैसे गरीबी में डूब जाते हैं, वो समस्या का प्रभाव क्या होता है परिवारों में, ये सारे चीज़ों के बारे में संकुल स्तरीय संगठन एक नियम जैसा SHG में सामाजिक मुद्दे के ऊपर लड़ना चाहिए और लड़ने की क्षमता SHG को देना चाहिए। और ग्राम संगठन में भी सामाजिक समस्या को कमेटी बनाना चाहिए, उसका मजबूती करना चाहिए। और ग्राम संगठन की तौर पर जो भी सामाजिक मुद्दों के ऊपर काम होता है उसको बढ़ावा देना चाहिए। और संकुल स्तरीय संगठन में भी ये सामाजिक मुद्दों के ऊपर एक का एक योजना बना के योजना सहित काम करते रहना चाहिए। इसीलिए इसको एक नियम जैसा, बाल विवाह हो या बाल मजदूरी हो या बच्चों को पढ़ाई देना हो और अलग अलग तरह की पेयजल हो, पेड़ पौधा लगाना हो, ऐसी बहुत सारे सामाजिक चीज़ों को एक नियम जैसा बना के काम करना चाहिए। ये बहुत ये हम यहाँ पे आपको बताया गया है कि ये बहुत कुछ नियम, बहुत कम नियम हम आपको बताया है। जैसे आप मानते हैं जितने भी जो अपने पास कैडर को रखते हैं, वो सभी कैडर को कैडर में क्लस्टर में रहने वाले हमारा टारगेट ग्रुप की योग्य परिवारों से ही क्लस्टर में कैडर का नियुक्ति करना चाहिए और उनका निगरानी करते रहना चाहिए और उनका समीक्षा भी करते रहना चाहिए। ठीक है, तो उनका कैपेसिटी बिल्डिंग भी, मतलब हुनर को बढ़ाना, जब तक हुनर नहीं बढ़ेगा तो वो लोग गरीबी से बाहर नहीं आएगा। तो निरंतर ये कैपेसिटी बिल्डिंग करना भी एक नियम जैसा काम करना चाहिए। और एक नियम है, फाइनल नियम मैं बताना चाहता हूँ, बैंक्स है, बैंक है और सरकारी विभाग है, इन सारे गैर सरकारी गैर सरकारी वित्त संस्थाओं से और अन्य संस्थाओं से एक अच्छी तरीका की अभिसरण करना चाहिए। ये भी एक नियम जैसा काम करना है। और पंचायती राज संस्थाओं से मिलके काम करना ये भी जरूरी है, ये एक नियम है। जनपद स्तर पर संकुल काम कर सकते हैं, गांव स्तर पर पंचायत से मिलके हमारा जो ग्राम संगठन काम करना चाहिए, ऐसा। और ऐसी बहुत सारे नियम आप बना सकते हैं। आपको थोड़ा बहुत आपको जानकारी के लिए यहाँ पे नियम बताया गया है, ये ज़रूरी नियम है। और इसके अलावा बहुत कुछ आप नियम अलग अलग चीज़ों के ऊपर, जैसा मैंने बोला था, प्रबंधन, बैठक और वित्त और सामाजिक क्षेत्र में नियम बना के उसको लागू करना चाहिए। नियम बनाने से काम नहीं चलेगा, नियम को सख्त सख्त हंड्रेड परसेंट शत प्रतिशत उसको पालन करना चाहिए। अगर नियम को कोई तोड़े तो उसको उन लोगों के ऊपर चर्चा करना चाहिए, जो कार्रवाई करना है वो कार्रवाई सब लोग चर्चा में तय करके उन लोगों के ऊपर करना चाहिए। तब तो जो हमारा CLF का लक्ष्य है पाना हासिल हो करना आसान हो जाएगा। Thank you very much, धन्यवाद।